Welcome friends, तो हम लोग भारत का भूगोल पढ़ रहे थे, भारत एक दृष्टि में। तो पार्ट टू हम लोग पढ़ लिए थे, अब पार्ट टू से आगे हम लोग पढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में है। नेक्स्ट पॉइंट है दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर भारत का एकमात्र अभ्यारण्य है जहां कश्मीरी स्टैग पाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट देख सकते हैं गर्म पानी अभ्यारण्य असम में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रसिद्ध गिर वन गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है जंगली गधा कच्छ के रन में पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान केरल में शेर की पूंछ वाला मकाऊ पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है मुदुमलाई पशु विहार कर्नाटक और केरल की सीमा पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ मणिपुर में है। नेक्स्ट पॉइंट है गुजरात के कच्छ के रन में स्थित एशिया के सबसे बड़े घास के मैदान को बन्नी ग्रास लैंड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है यूनेस्को द्वारा भारत के ग्यारह ग्यारह जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों में को मान्यता प्रदान की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है भारत में जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों की संख्या अठारह है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत से एग्जाम में ऑब्जेक्टिव टाइप में भी पूछा जाता है यहाँ से। नेक्स्ट पॉइंट है भारतीय प्राणी सर्वेक्षण का मुख्यालय कोलकाता में है। नेक्स्ट पॉइंट है भारत की सबसे बड़ी तथा लंबी नदी गंगा है, है ना, जो पच्चीस सौ दस कहीं कहीं दिखता है, लेकिन पच्चीस सौ पहले था, लेकिन अभी थोड़ा बड़ा हो गया है, याद रखिएगा, है ना, पच्चीस सौ दस बीस किलोमीटर, लेकिन एक्यूरेट यदि आपका पच्चीस सौ आता है तो पच्चीस सौ भी दे देना, है ना, लेकिन पच्चीस सौ से पाँच दस ज़्यादा ही कहीं कहीं ऑप्शन में आ जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है गंगा नदी के तट पर स्थित सबसे बड़ा शहर तो ये कानपुर है। नेक्स्ट पॉइंट है गंगा नदी पर निर्मित महात्मा गांधी सेतु बिहार में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है इलाहाबाद इलाहाबाद, कानपुर, वाराणसी, फतेहपुर, पटना एवं भागलपुर गंगा नदी के तट पर स्थित प्रमुख नगर है। ये नगर भी याद रख लेना है। नेक्स्ट है बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है, है ना, बांग्लादेश जो पहुंचता है गंगा नदी तो उसको वहाँ पद्मा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है गोमती गंगा की वह सहायक नदी है जिसका उद्गम मैदानी भागों में हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना है, है ना, सहायक नदी भी पूछा जा सकता है कि गंगा नदी का सबसे बड़ा सहायक नदी कौन है, तो यमुना नदी है। नेक्स्ट पॉइंट है दिल्ली तथा आगरा यमुना के किनारे स्थित है। दिल्ली शहर और आगरा शहर क्या है, यमुना नदी के किनारे में ही स्थित है, है ना, याद रखिएगा।
नेक्स्ट पॉइंट है, ब्रह्मपुत्र नदी पूर्ववर्ती अपवाह तंत्र का उदाहरण है। नेक्स्ट पॉइंट है, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत, भारत एवं बांग्लादेश से होकर प्रवाहित होती है, है ना। बहुत से नदी जो है दूसरे देशों से होकर भी गुजरती है, जैसे ब्रह्मपुत्र नदी है तिब्बत, भारत, बांग्लादेश से होकर गुजरता है। नेक्स्ट पॉइंट है, ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो के नाम से जाना जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, गोदावरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा या फिर वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। बद्रीनाथ का जो प्रसिद्ध मंदिर है वो अलकनंदा नदी के तट पर ही स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत के चिनाब नदी पर विश्व का सबसे ऊंचा पुल बनाया गया है, है ना। विश्व का सबसे ऊंचा पुल भारत का चिनाब नदी में ही बनाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, नर्मदा और ताप्ती नदियां समुद्र में गिरते समय ज्वारनदमुख एस्चुरी का निर्माण करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, नर्मदा एवं ताप्ती पश्चिमी की ओर बहने वाली ऐसी नदियां हैं जो डेल्टा नहीं बनाती है, है ना। डेल्टा का मतलब होता है नदी का संगम, है ना। नदी आके मिलता है उस जगह का संगम बोला जाता है, संगम को ही हम लोग डेल्टा कहते हैं, है ना, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, नर्मदा नदी को गुजराती की जीवन रेखा कहा जाता है, है ना, गुजराती की जीवन रेखा भी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, सर्वाधिक सीधी बहने वाली नदी नर्मदा नदी है, है ना। ज़्यादातर नदी आप देखते होंगे टेढ़ी मेढ़ी सांप का जैसा बहता है, लेकिन नर्मदा नदी है जो ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा नहीं है, है ना। लेकिन पूरा सीधा भी नहीं, एक्यूरेट कह सकते हैं कि पूरा एकदम पूरा स्ट्रेट लाइन वैसा नहीं है, लेकिन बहुत सीधा ये है नदी। नेक्स्ट पॉइंट है, ताप्ती नदी को नर्मदा नदी की जुड़वा नदी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, भ्रंश घाटी से प्रवाहित होने वाली दो प्रमुख नदियां नर्मदा एवं ताप्ती है। नेक्स्ट पॉइंट है, नर्मदा नदी उत्तर में विंध्यन पर्वत तथा दक्षिण में सतपुड़ा पर्वत के मध्य भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती है। विंध्यन यानी कि विद्या विंध्याचल भी बोल सकते हैं, पर्वत का नाम है, और एक है सतपुड़ा पर्वत, है ना, याद रखिएगा। नर्मदा नदी उत्तर में विंध्याचल पर्वत है और दक्षिण में सतपुड़ा पर्वत है। नेक्स्ट पॉइंट है, अरब सागर में गिरने वाली दो प्रमुख नदियां नर्मदा और ताप्ती है। नेक्स्ट पॉइंट है, लूनी भूमिबंधित या अंतर्वाही नदी है। नेक्स्ट पॉइंट है, बिहार का शोक के नाम से प्रसिद्ध कोसी नदी सबसे अधिक मार्ग परिवर्तन करने वाली नदी है, है ना। बिहार का शोक कौन सा नदी को कहा जाता है? कोसी नदी, याद रखिएगा, ये भी ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रायद्वीपीय भारत का सबसे लंबी नदी गोदावरी है।
नेक्स्ट पॉइंट है, प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कृष्णा नदी है। नेक्स्ट पॉइंट है, दक्षिण भारत की नदियों में गोदावरी नदी का जलग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है। नेक्स्ट पॉइंट है, कावेरी नदी कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु एवं पुडुचेरी से होकर प्रवाहित होती है। कावेरी नदी जो है कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और पुडुचेरी, जिसको हम लोग पांडिचेरी भी के नाम से जानते हैं, पुडुचेरी ही लिखा था लेकिन लोग बोलते हैं पांडिचेरी, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है, ब्रह्मागिरी पहाड़ियों से निकलने वाली कावेरी नदी श्रीरंगपट्टनम, शिवसमुद्रम और श्रीरंगम नामक द्वीपों का निर्माण करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है। नेक्स्ट पॉइंट है, अधिकांश लवणीय नदी बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र का अंग है, है ना। बहुत सारा नदी में लवणीय नदी यानी कि नमकीन भी पानी मिलता है, है ना। नेक्स्ट देखिए, संकोच नदी, संकोश संकोश नदी असम एवं अरुणाचल प्रदेश के मध्य सीमा बनाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, सतलज, व्यास, रावी, चिनाब एवं झेलम नदी को पंचनद कहा जाता है, है ना। पंचनद यानी पांच, देखिए सतलज, व्यास, रावी, चिनाब और झेलम, पांच है ना, तो पंचनद इसलिए इसका कहा गया है। कौन सा नदी को? तो देखिए सतलज, व्यास, रावी, चिनाब एवं झेलम नदी को पंचनद, पांचों मिला हुआ इसका रूप बताया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल जलप्रपात है जो कर्नाटक में बराही नदी पर स्थित है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल जलप्रपात है जो कर्नाटक में स्थित है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, जोग या फिर गरसोप्पा महात्मा गांधी जलप्रपात कर्नाटक शरावती नदी पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, वसुधारा जलप्रपात अलकनंदा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, धुआंधार जलप्रपात मध्य प्रदेश के जबलपुर में नर्मदा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, कोक गोकक जलप्रपात कर्नाटक घाटप्रभा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, चित्रकूट जलप्रपात छत्तीसगढ़ में इंद्रावती नदी पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, चित्रकूट जलप्रपात को नियाग्रा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, हुंडरू जलप्रपात झारखंड में स्थित है, स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील चिल्का झील उड़ीसा में है। नेक्स्ट पॉइंट है, चिल्का झील उत्तरी सरकार तट पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील उलर झील यानी कि जम्मू कश्मीर में है, है ना। बहुत वहाँ का पानी जो है बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, है ना, मिठास आपको लगेगा। वो कहाँ है? तो जम्मू कश्मीर में है, है ना। झील का नाम याद रखिएगा, उलर झील, सबसे बड़ी मीठे पानी का झील भारत का। नेक्स्ट है, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील। कृत्रिम का मतलब होता है मानव निर्मित, जो मानव को बनाया है, तो वो गोविंद सागर झील भाखड़ा नांगल बांध से निर्मित है। नेक्स्ट पॉइंट है, लोनार झील महाराष्ट्र ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित झील क्रेकर झील का उदाहरण है। नेक्स्ट पॉइंट है, आधुनिक सिंचाई प्रणाली का जनक मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, सिंचित क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में प्रथम स्थान है, है ना। सिंचाई के क्षेत्र में देखेंगे तो पानी का सबसे ज़्यादा अच्छा स्रोत भारत का ही है, है ना, दूसरा देशों की तुलना में सिंचाई का, है ना, खेती उती करते हैं ना, तो इसलिए इसलिए भारत को कृषि प्रधान देश भी कहा जाता है। बहुत सारा यहाँ अनाज उगाते हैं लोग, किसान लोग देखते होंगे। नेक्स्ट देखिए, भारत में सिंचाई का मुख्य साधन कुआं व नलकूप है, है ना। कुआं हो गया, नदी हो गया, ये सब भी होता है और भी, लेकिन यहाँ दो ही दिया गया है, कुआं नलकूप, है ना। नदी भी कहीं कहीं है, लेकिन सब जगह नदी नहीं है, इसलिए ज़्यादातर कुआं और नलकूप दिया। क्योंकि देखिए बोरिंग बोरिंग से आप लोग सिंचाई करते ही होंगे, कुआं से, बोरिंग से, नलकूप लगा के, है ना, इसलिए सबको ज़्यादातर दिखाया गया है, नहीं तो और भी सिंचाई का व्यवस्था है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत के उत्तर प्रदेश में नलकूपों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई की जाती है, होती है, है ना। तो उत्तर प्रदेश में नलकूप से ही ज़्यादा होता है, है ना। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत के सर्वाधिक सिंचित क्षेत्रफल वाले पांच राज्य हैं, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब, मध्य प्रदेश एवं आंध्र प्रदेश, है ना। ज़्यादातर सिंचाई सर्वाधिक क्षेत्रफल ज़्यादा देखा जाए राज्य तो उत्तर प्रदेश में है, राजस्थान में है, पंजाब में है, मध्य प्रदेश एवं आंध्र प्रदेश। पंजाब में तो हम गए भी हैं, आप लोगों को बता देते हैं, वहाँ बोरिंग लगा हुआ है, वहाँ गर्मी के दिनों में भी आप चले जाएंगे तो वहाँ आपको बहुत सारा पानी मिलेगा और बहुत ठंडा, बोरिंग से आपको वहाँ से निकल रहा पानी खेतों में। हम खुद वहाँ जाके देख के आए हैं, इसलिए आप लोग को पता ही नहीं, लेकिन ये आप याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, सरहिंद नहर सतलज नदी से निकाली गई है। नेक्स्ट पॉइंट है, इंदिरा गांधी नहर का निर्माण उन्नीस सौ अंठावन में प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, हरियाली योजना जल संभर के विकास से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट है, विश्व की सबसे पुरानी व विकसित नहर व्यवस्था भारत में गंग नहर यानी कि गंगा नहर है। नेक्स्ट पॉइंट है, गंगा गंग नहर का निर्माण 1927 में हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है, भाखड़ा नांगल बांध का निर्माण सतलज नदी पर हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है, भाखड़ा नांगल हरियाणा, पंजाब तथा राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, मिला जुला है ना, संयुक्त है तीनों, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान का भाखड़ा नांगल। नेक्स्ट पॉइंट है, सरदार सरोवर परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्य गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश एवं राजस्थान है।
नेक्स्ट पॉइंट है, सरदार सरोवर बांध से सर्वाधिक लाभ गुजरात को एवं सबसे कम लाभ मध्य प्रदेश को मिलता है। सबसे ज़्यादा लाभ देखा जाए तो गुजरात को मिलता है और सबसे कम देखा जाए तो मध्य प्रदेश को मिलता है, है ना। नेक्स्ट देखिए पॉइंट है, नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पर निर्मित है। यह आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना की संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट पॉइंट है, दामोदर घाटी परियोजना झारखंड एवं पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है, है ना। दामोदर घाटी परियोजना में झारखंड और पश्चिम बंगाल को का संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट पॉइंट है, पोलावरम बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना ओडिशा, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना राज्यों के मध्य विवादित है। नेक्स्ट पॉइंट है, ओंकारेश्वर परियोजना नर्मदा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, हीराकुंड बांध ओडिशा में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत का सबसे पुराना जल शक्ति उत्पादन केंद्र शिव समुद्रम है। नेक्स्ट पॉइंट है, गांधी सागर बांध चंबल परियोजना का भाग है। नेक्स्ट पॉइंट है, जवाहर सागर बांध राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, टिहरी बांध उत्तराखंड में भागीरथी नदी पर निर्मित किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना दार्जिलिंग में की गई थी। नेक्स्ट पॉइंट है, पंच पर पंचेश्वर परियोजना भारत नेपाल का संयुक्त उपक्रम है। यह उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में काली नदी पर निर्मित की जाएगी की जाएगी यहाँ बताया गया है, मतलब क्या हुआ पूरा नहीं हुए। नेक्स्ट देख सकते हैं, चेलु तेलुगु गंगा परियोजना तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश एवं कर्नाटक की संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट पॉइंट है, कालपोंग जल विद्युत परियोजना अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, अलमट्टी बांध कृष्णा नदी पर निर्मित है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत का सबसे पुराना जल विद्युत स्टेशन सिंद्रापोंग असम में है। नेक्स्ट पॉइंट है, किशनगंगा परियोजना एवं बगलिहार पन विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, सुइल नदी परियोजना हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, तीस्ता जल विद्युत परियोजना सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, कल्पसर परियोजना गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, दुलहस्ती जल विद्युत स्टेशन चिनाब नदी पर निर्मित किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, तुंगभद्रा परियोजना आंध्र प्रदेश एवं कर्नाटक की संयुक्त परियोजना है, जो मल्लमपुरम के निकट तुंगभद्रा नदी यानी कि कृष्ण की सहायक कृष्णा की सहायक नदी पर स्थित है। यह दक्षिण भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। नेक्स्ट पॉइंट है, लास्ट है ये, कावेरी नदी के जल बंटवारे का विवाद तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल तथा पुडुचेरी के मध्य में है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।